चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं Atomi India Registration by Mobile Application तो सबसे पहले आपको ID में Login करना है Right Top Corner पे जैसे Join Us पे क्लिक करोगे तो इस तरीके की Window Open होगी और इंडिया में Registration करने के लिए Residence of India एज होने चीए 18 साल 18 years Except Marasta State आपकी Marasta के अगर आप Member हो तो वहाँ पे 21 years age होनी चीए Atomi में Member बनने के लिए और Except Marasta All India के जितने भी States है 18 साल की age आपकी होनी चीए तो और आपको यहाँ पे क्लिक करना है Distributor Individual जैसे आप देख रहे हो तो Distributor के उपर Individual ID आपकी है तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे Distributor के उपर तो जैसे करेंगे तो आपका Next जो विंडो है वो उपन होगा इस तरीके से आपका ये विंडो उपन होने वाला है तो उपन हो होने के बाद ही इस तरीके का Screen आपके उपर आएगा Mobile के उपर ये वीडियो जो आप लोग देख सकते हैं और Right Side में देखो All Agree एक Box है यहाँ पर आपको क्लिक करना है All Agree के उपर फिर Direct Seller जो Agreement है उस पर आपको क्लिक करना है सभी पर और Last में Confirm करना है You are Agree तो ये चीज़ें आपको पढ़नी है Whatever written here you have to read it Then confirm करो गया उसके बाद ये जो Registration का जो पेज है ये उपन होगा यहाँ पर आप मेल है फिमेल है यहाँ पर क्लिक करना आपको जेंडर Okay, मेल Date of Birth में यहाँ पर Right Side में क्लिक करना आपको Date of Birth आपको सेलक्ट करनी है फिर Password, फिर Confirm Password उसके बाद Guest Password और आपका Mobile Number Phone Number का जो कोलम इसको ब्लैंक छोड़ना है जितने भी स्टार मारक है लेफ्ट साइड में देख रहे हो आप यह लो स्टार मारक यह कोलम आपको फिलप करने ही है Mobile Number उसके बाद Address आपको डालना है जो Address आपका आधार कार्ड में है जो डोकुमेंट आप लोग अपलोड करोगे यहाँ पे वो Address यहाँ पे आपको डालना है फिर Pin Code आपको यहाँ पे डालना है राइट साइड पे सर्च पे क्लिक करना है तो आपका जो भी डिस्टिक है पिन कोड वो यहाँ पे आ जाएगा उसके बाद आपको यहाँ पे Email ID डालनी है और Last में आपको I Agree यह बोक्स पे क्लिक करना है फिर Next Step आपको फोलो करना है तो इस तरीक के से डिटेल्स फिल अप करने है तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तो Next Part So Friends, डिटेल्स आपको फिल अप करना है और पिन कोड जैसे आप एंटर करेंगे तो आपके डिस्टिक का वहाँ पे नाम आएगा उस पे क्लिक करना है City डिस्टिक स्टेट ओटो फिल है और फिर Email ID आपको लास्ट में फिल अप करना है और Right साइड में Next के उपर क्लिक करना है और Next यहाँ पे आपका जो पेज है वो उपन होगा और उसके बाद आपको पैन कार्ड नमबर यहाँ पे डालना है और List of Address Proof Document यहाँ पे सलक करना है आपको चार यहाँ पे डोकुमेंट से हैं आदर कार्ड सलक करना है तो आदर कार्ड पे क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहाँ पे अगर Spouse को Add करना चाहते है तो Yes और नहीं Add करना चाहते है तो No तो यहाँ पे No पे क्लिक करना है और आपके Sponsor का ADA नमबर यहाँ पे फिल अप करना है और Sponsor का नाम यह Auto Fill है यह आ जाएगा और Center का नाम तो चलिए दोस्तो अब इसको फिल अप करते है उसके बाद आपको Next जो प्रोसेस है वो दिखाते हैं हम यहाँ पे तो Pen Card नमबर में आपको यहाँ पे Pen Card एंटर करना है यहाँ पे और यह Government के NSDL Data से आपका नाम यहाँ वहाँ से Pick Up करेगा तो देखिए मैं Live Example आपको दिखाता हूँ CRYPD154 ठीक है पूरा नहीं डालूँगा मैं इसमें क्योंकि यह Privacy है और इस तरीके से डालके आपको Verification के उपर क्लिक करना है राइट तो जैसे आप Verification के उपर क्लिक कर लेंगे तो Government of India के NSDL के थुरूँ आपका जो Pen Card के उपर नाम है Original वो यहाँ पे आजाएगा और उसी नाम के उपर आपकी ID जन्नेट होगी जो Pen Card है और यह बहुत ही ethical और most legal company है जो कि आपका जो data है Pen Card का वो Government of India के थुरूँ आपका पहले verify होगा Pen Card उसके बाद ही आपकी ID यहाँ पर लगेगी तो इस तरीके से आपको Pen Card नमबर डालना है और verification के उपर click करना है यहाँ पर राइट तो friends यहाँ पर आधर काड यहाँ पर नमबर डाला आपने upload किया front and back और acknowledge करना है यह जो boxes है right side में four boxes पर click किया आपने उसके बाद आपको sponsor ID नमबर डालना spouse पर नो कीजी आप अगर आप नहीं करना wife के judgment करने तो sponsor का ID नमबर यहाँ पर डालना है ओके तो जैसे sponsor का ID नमबर आप यहाँ पर डालोगे 38250124 38250 तो यह बिल्कुल ठीक होना चाहिए आपको re-check करना है और confirm पर click करना right है जैसे confirm पर आप click करेंगे तो यह नाम आएगा इस तरीके से screen पर स्रीपीटर X करके और यह empty left right तो यह first जो ID है स्रीपीटर X के left में जाएगी और नीचे यहाँ पर आपको confirm करना है ठीक है और confirm करेंगे तो यह जो ID उनके left side में जाएगी अब center सर्च करना तो center के उपर click किजी यहाँ ठीक है search के उपर click करना आपको जैसे search के उपर click करेंगे तो team warrior के काफी centers है और लड़ी security warrior center यहाँ पर हमारा है तो आप भी सलक्त कर सकते हो security warrior center हूं यहाँ पर search पर click करो आप नीचे तो यह center आ जाएगा यहाँ और नीचे वाली line पे click करना है center address यहाँ लाइन पर नीचे तो यह autofil Civic is security warrior Center यहाँ पर ऐसाल थाएगगा यहां पर आ जाएगा ओके तो इस तरीके से आपको करना है तो कंफर्म पर यहां पर हमने क्लिक किया है ओके इस स्टेप में यह सारे चीज आपको रीचेक करना है जो भी आपने फिलप किया है वो कोरेक्ट है या नहीं ओके कोरेक्ट नहीं है तो एडिट कर सकते हैं बैक में जाकर करके दुवारा से ओके तो नेक्स टेप फोलो करते हैं फ्रेंड्स रेजिश्टेशन कम्प्लीट आप BOY this sincer熟 करेंगे तो आपका यह पर रेजिश्टेशन कम्प्लीट हो जाएगा चलिए देखते हैं फ्रेंड्स रेजिश्टेशन कंप्लीट के उपर किलिख करेंगी तो यह आपकी id यहांपर आ जाएगी और इसका यह आईडी रजिस्टर हो चुकी है और अगर अभी तक आपने आटो में जैसे बहुतरी इन अपोर्शनिटी को जोइन नहीं किया है तो आप आटो में टीम वारियर के साथ जोइन कर सकते हैं यानि कि शेरोन रोज मास्टर राठोड के साथ माइसेल्फ आपको हमारे टीम वा आटो में ग्लोबल की जो लेटेस्ट अप्डेट आगो ताम तो ताम मिलती रहे दोस्तों थैंक्यू वेरी मस्तों